अगले हफ्ते इन स्टॉक्स में दिखेगा ज़ोरदार एक्शन, कमाई के लिए दिग्गज एक्सपर्ट्स ने लगाया दाव। जुलाई सीरीज के पहले दिन बाजार में मुनाफा वसूली रही। सेंसेक्स निफ्टी रिकॉर्ड ऊंचाई के बाद ऊपर से फिसलकर बंद हुए। सेंसेक्स ने इंट्राडे में नवासी हज़ार छः सौ इकहत्तर का और निफ्टी ने इंट्राडे में चौबीस हज़ार एक सौ चौहत्तर का रिकॉर्ड स्तर छुआ था। 28 जून को सेंसेक्स 210 पॉइंट गिरकर नवासी हज़ार तैंतीस पर और निफ्टी चौंतीस पॉइंट गिरकर चौबीस हज़ार पर बंद हुआ। सेंसेक्स के 30 में से 19 शेयरों में बिकावली देखने को मिली। बैंक निफ्टी के बारह में से सात शेयरों में बिकावली नजर आई। वहीं बाजार गिरकर बंद होने से पहले शॉर्ट टर्म में कमाई के लिए दिग्गज एक्सपर्ट्स ने टाटा मोटर्स, चंबल फर्टिलाइजर्स, आरसीएफ और आरवीएनएल के शेयर में दाव लगाने की राय दी। जानते हैं कि किसने कितना दिया target price. JM financial service की सोनी पटनायक ने कहा कि टाटा मोटर्स के स्टॉक में जुलाई की एक्सपायरी वाली कॉल खरीदने पर कमाई होगी। उन्होंने कहा कि इसकी 120 के स्टॉक वाली कॉल 20 रुपए के आसपास खरीदें। इसमें कुछ दिनों में 28 से 34 रुपए तक के लक्षण देखने को मिलेंगे। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि 10 रुपए के स्तर पर स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। रचना वैद का F and O superstar share Chambal fertiliser future. Rachna Vaid ने बाजार बंद होने से पहले एफ एंड ओ सेगमेंट में चंबल फर्टिलाइजर के स्टॉक में खरीदारी करने की राय दी। उन्होंने कहा कि इस स्टॉक्स में 530 से 550 रुपए के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। उन्होंने कहा कि इसमें चार सौ निन्यानवे रुपये के लेवल पर स्टॉप लॉस के साथ 515 रुपए के लेवल पर खरीदारी करनी चाहिए। अरिहंत कैपिटल की कविता जैन चार्ट का चमत्कार shares RCF. Arihant capital markets की कविता जैन ने आज के लिए चार्ट का चमत्कार दिखाने वाले शेयर के रूप में आरसीएफ पर दाव लगाया। उन्होंने कहा कि इसमें एक सौ बानवे रुपये के स्तर पर खरीदारी कर सकते हैं। इसमें एक सौ नवासी रुपये के स्तर पर स्टॉप लॉस लगाएं। ये स्टॉक एक सौ निन्यानवे रुपये के लेवल पर जा सकता है। चोला सिक्योरिटी के धर्मेंद्र कांत का मिड कैप। चोला सिक्योरिटीज के धर्मेंद्र कांत ने मिड कैप फंडा स्टॉक्स बताते हुए कहा कि आज आरवीएनएल के स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। चोला सिक्योरिटीज के धर्मेंद्र कांत ने मिड कैप फंडा स्टॉक बताते हुए कहा कि आज आरवीएनएल के स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इसमें चार सौ सोलह रुपये के स्तर पर खरीदारी करें। इसमें लंबी अवधि तक बने रहने पर इसमें अच्छा टारगेट देखने को मिल सकता है।